गुड बॉर्णिंग फ्रेंड्स बंदे मात्रम तो आज एक बार फिर हम कार्य उर्जा जो चाब चैप्टर हमारा है कार्य तथा उर्जा इसके बारे में थोड़ा आगे स्टडी करेंगे तो आप सभी मेरे इस पूरे वीडियो को खुब अच्छे तरह से देखिएगा तो आ आपको टॉपिक समझ में है तो आप मेरे वीडियो को लाइक और सस्क्राइब आवज से करें जिससे आपको नेक्स अपडेट मिलता रहे तो आते हैं इसे पहले हमने गतिज उर्जा के बारे में स्टडी किया था कि हमारा काइनाटी की नर्जी क्या होता है ठीक है ने अवस्था होती है गति की अवस्था के काण उस पदार्थ के अंदर गतिज उर्जा होती है आज का टॉपिक है इस्सित उर्जा यही पोटेंसियल इनर्जी इस्सित उर्जा क्या होती है इसके बारे में हम स्टडी करेंगे ठीक है अब हमारी गतिज उर्जा जो होती है ठी अगर पदार्थ बिरामा अवस्था में तो उस बिरामा अवस्था के कारण उसके अंदर संग्रहित जो उरजा है उस उरजा को हम इसितिज उरजा के नाम से जानते हैं या उसको अंग्रेजी में हम potential energy के नाम से जानते है potential energy कहते हैं ठीक है अब जो हमारा potential energy होता है उसको हम क्या है U से represent करते हैं किस से represent करते हैं U से ठीक है या उसको हम E P से भी represent करते हैं E means energy P means potential energy ठीक है तो अगर हम देखा जाए जो भी पदार्थ बिरामा वस्ता में तो उसके अंदर भी उर्जा संग्रहीत है ठीक है ने वो भी पदार्थ हुजा क्योंकि जो उर्जा संरच्छन का नियम है उर्जा सनच्छन का नियम क्या कहता है कि उर्जा को तो ना तो हम उत्पन कर सकते हैं और ना तो नस्ट कर सकते हैं उर्जा को केवल हम एक आवस्था से दूसरे आवस्था में परिवर्तित कर सकते हैं मतलब energy cannot be created, cannot be destroyed, it can be changed one form to another form this is called the law of conservation of the energy energy के जो law of the conservation है उर्जा सनच्छन का जो नियम है वो यही कहता है कि energy को हम उत्पन नहीं करेंगे और नस्ट भी नहीं कर सकते हैं केवल एक आवस्था से दूसरे आवस्था में परिवर्तित कर सकते हैं तो अगर हमारे पास यहां देखा जाये तो पदार्थ अगर बिरामा आवस्था में है तो उसके अंदर भी उर्जा नहीं थे जो पदार्थ बिरामा तो उसके अंदर जो उर्जा नहीं थे उस उर्जा को हम क्या कहते हैं इसी तूर्जा के नाम से जानते हैं या वो potential energy कहलाता है ठीक है ने इसे हम कैसे represent करते हैं इसको represent करते हैं U से represent कर सकते हैं U से हम potential energy बोलते हैं या EP से represent करते हैं और यह हमारा क्या कहलाता है potential energy या इसी तूर्जा के नाम से जाना जाता है ठीक है इसका हमारा मात्रक जो होता हो जूल, जो गती जूर्जा का मात्रक होता है, इसका मात्रक होता है जूल, इसको हम जूल में मापते हैं, ठीक है ना, इसी तूर्जा भी जूल में मापी जाती है, ठीक है ना, तो हम इसको जूल में मापते हैं, इसका जो मात्रक हमारा है, वो क्य जूल है ठीक है ने जिस तरह से गतिज उर्जा का मात्रक जूल है उसी तरह से इसी तूर्जा का भी मात्रक जूल ही है इसको जूल में मापा जाता है ठीक है ने तो यह हमारा राग गतिज उर्जा इसी तूर्जा का डेफिनिशन इसका मात्रक क्या है ठीक है इसका मात्रक हमा वाली उर्जा को दार्थ की इसी तुर्जा के नाम से जाना जाता है ठीक है न और इसे हम यू से रिप्रेजेंट करते हैं इसका जो मातरक होता है वो मातरक इसका जूल होता है ठीक है अब आते हैं किसी उचाई पर बस्तु की इस्तित उर्जा माले कि कोई बस्तु किसी पे है, मालन लीजे कि यहां पे dimension दिया है, कि हमारा M mass particle है, इसका mass क्या है, M है, यहां पे, ठीक है, ए अर्थ से H height पे है, यहां पृत्वी से ह उचाई पे इसको रखा गया है, ठीक है, अब यहां से हं करना पदार्थ की इसी तुर्जा को गड़ना करना ठीक है इसी तुर्जा मतलब किसी पदार्थ को एक जगह से दूसरे जगह में ले जाने में जो किया गया कारे है वही पदार्थ की उर्जा कहला दिये ठीक है अब मालो यह अर्थ पे था और यहां से ले जाने पे कुछ कार करना पड़ेगा तो कारेट जो हमारा डबलू होता है वर्क डबलू डबलू इसक्वल्ट होता बल गोड़े 20 ठापन ठीक है नहीं अगर किसी पदार्थ पे बल लगाया जाया और उसके अंदर 20 ठापन हो तो हम कहते हैं कि इसके द्वारा किया गया कारे तो जो किया गया कारे डबलू है डबलू इसक्वल्ट हो जाएगा बल इंटो 20 ठापन ठीक है या हम डबलू इसक्वल्ट लिखेंगे बल बल हमारा क्या होता है F और विस्थापन को हम क्या लिखेंगे यहां से देखो यहां से पदार्थ का जो विस्थापन हो रहा है इस situation है इस situation में इसके height H है तो यहां इसका जो विस्थापन हो क्या हो जाएगा H हो जाएगा क्योंकि विस्थापन जो अवस्था में परिवर्तन एक अवस्था से, दूसरी अवस्था में जो परिवर्तन होता, उसी को हम 20 थापन कहते हैं, तो हमारा यहाँ 20 थापन H हुआ, ठीक है, अब अगर किसी particles को नीचे से उपर के डारेक्शन में ले जाते हैं, तो जो उसका जो बल होगा, वो भार में convert हो जाएगा, ठीक है, ठीक ह जाएगा gravitation उसके उपर gravity काम करेगा तो इसलिए हमारा जो W is equal to हो जाएगा W is equal to F is equal to mg into h ठीक है यहां से mg into h हो जाएगा यहां हम W is equal to लिखेंगे यह फार्मॉला जाएगा mg h और उसी किये गए कारी को हम क्या काते हैं जो यह कारी किया गया इसी को हम गति इस्तितूर्जा के नाम से जानते हैं और इसे हम U से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं तो U is equal to हमारा हो जाएगा MGH या इसी को EP बोलेंगे EP is equal to be MGH होगा ठीक है तो हमारा जो potential energy है जो गति इस्तितूर्जा है तो इस्तितूर्जा का यह formula हो गया अब यहां से देखते हैं कि अगर इसका MKS सिस्टम में इसका unit find out करना हो तो हम किस तरह से find out करेंगे तो अब देखो यहां से M जो है यह पदार्थ का द्रब्यमान है तो द्रब्यमान का मातरक किलोग्राम होता है ठीक है unit meter होता है तो इसका जो unit होगा हो जाएगा kilogram meter square per second square तो हमारा जो इसी दूर्जा का मातरक होगा होगा kilogram meter square per second square ठीक है या इसी को हम दूसरे नाम जूल से भी जानते हैं अब अगर इसका dimension हमें निकालना हो वीमा निकालना हो तो वीमा किस पकार से निकालेंगे अगर वीमा हमें उर्जा का वीमा लेना हो तो इसका वीमा जो है एक किलोग्राम है यह द्रब्यमान है ठीक है तो द्रब्यमान की जो वीमा होती है वो M होती है ठीक है ठीक है पर M का power 2 है, यहाँ S, S ए time है, time कौन T से represent करते हैं, क्या हो जाएगा T to the power minus 2, it means, जो हमारा energy, चाहे वो potential energy हो, चाहे वो kinetic energy हो, उसका जो dimension होगा, होगा M, L square T to the power minus 2 के बराबर होगा, ठीक हैं, अब यहाँ से हमारा dimension, यह इसका जो दूसरा मात्रक है, इसे हम क्या कहते हैं, जूल कहते हैं, क्या कहते हैं, जूल, इसका दूसरा मात्रक जूल भी होगा, जिसे हम हम use में लेते हैं, कि यह गया कारे को, चायो गती जूर्जा हो, चायो उसी तूर्जा हो, हम उसको जूल में मागते हैं तो यह तो हमारा रहा, इसी तूर्जा क्या होती है इसी तूर्जा का derivation कैसे करते हैं, उसका formula क्या होता है इसका formula होता है U is equal to MGH या EP is equal to MGH के बराबर होता है जहां यहां प्रदार्थ का द्रविमान है G गृत्तिय तुरण है H उचाई या गहराई है ठीक है वहाँ पे हम गती जूर्जा को माव सकते हैं ठीक है अब इस से लेटेट कुछ एक्जामपल्स हैं तो मैं थोड़े एक्जामपल्स आपको बता रहा हूँ जो आपके टेक्समुक में दिये हुए हैं तो आप ध्यान से देखिएगा ठीक है न तो आपको डेफिनेटली समझ में आएगा फर्स्ट इक्जामपल मैं आपको बता रहा हूँ जो इक्जामपल है 11.5 ठीक है न तो आपको पहला इक्जामपल 11.5 एक कोशन है कि 10 किलोग्राम की बस्टु को अगर हमारे पास 10 किलोग्राम की एक बस्टु है 10 किलोग्राम की बस्टु को धर्ती से 6 मीटर की उचाई तक उठाया जाता है ठीक है न एक 10 किलोग्राम की बस्टु है ठीक है न उसको धर्ती से 6 किलोग्राम 6 मीटर की उचाई पर उठाया जाता है मतब पदार्थ का जो दरब्यमान है पदार्थ का दरब्यमान M is equal to 10 केजी इसका दरब्यमान है 10 किलोग्राम उसको प्रिथवी से 6 मीटर की उचाई पर उठाया जाता है इसका मतलब H is equal to 6 meter, अब कहारा है, तो इसमें जो पदार्थ के अंदर उर्जा है, उस उर्जा का हमें परिकलन करना है, यानि इसके अंदर कितनी इस्तित उर्जा है, इसका मान हमें बताना है, हम लोग को पता है कि अर्थ के उपर जो लगभग G की value होती, G is equal to 9.8 meter per second square के बर हुए, अब हमारे पास potential energy के लिए जो formula है, EP is equal to MGH, जहां M क्या है, पदार्थ का दर्विमान है, तो M दिया है 10, तो 10 into G, 9.8 और into 6, इसका height 6 है, ठीक है, तो 10 को 9.8 से multiply करेंगे, तो 9 की 8 हो जाए, क्योंकि यहां decimal remove हो जाएगा, into 6, 6, 8 जा, 48, 4 कैरी होगा, फिर 6, 9 जा, 54, 54 में 4 add करेंगे, तो 58, ठीक हैं, तो इसका जो energy होगी, ठीक हैं, जो इसका कार गति, इसी तूर्जा होगी, वो हो जाएगी, 588 J, ठीक हैं, तो यहां से में पता चल गया, कि अगर हम 10 किलोग्राम की बस को, 6 मीटर की उचाई पर उठाएंगे, तो इसकी जो इस्थिती जो उर्जा होगी, जो इसकी potential energy होगी, वो 588 J के बराबर होगी, ठीक हैं, तो इसका solution था, जो हमारा example था 11.5, next एक example और है, इसको भी आप ध्यान से देखी, ठीक है न, example number 11.6, अब 11.6 example क्या है, 12 किलोग्राम की बस्तु है, यहाँ भी एक बस्तु है, लिखा है कि 12 किलोग्राम की बस्तु को, धर्ती से एक निश्चित उचाई पर इस्तित है, मतलब यहाँ पर height नहीं दिया है, ठीक है, माल लो हमारे पास, ए बस्तु है, यहाँ इसका मास ट्रल केजी है, इस्तित है, यहाँ भी बस्त की इस्तु तुरजा 480 J हो, मेंस इसमें दिया है, E, P is equal to 480 J, अगर इसका, इसी जब 480 J हो, तो बस्तु का धर्ती के सापेक्ष उचाई ग्याद कीजी, मतलब हमें H find out करना है, H कितना होगा, और question में दिया, G is equal to 10 meter per second square, ठीक है, एक जी की value हमें दी हुई है, एक बार question को मैं फिर से repeat करता हूँ, एक 12 किलो ग्राम दर्ब्यमान की बस्तु है, जो धर्ती से एक निश्चित उचाई पर रखी हुई है, उस उचाई पर यदि बस्त की इससी तूज़ा 480 J है, तो बस्तु का धर्ती के सापेक्ष उचाई ग्याद करना है, और question में G की value दी है, 10 meter per second square, तो आप एक बार देख नहीं होगा, यह 12 किलो ग्राम ही है, इसकी जो इस्तित उर्जा है, E.P. है, वो 480 J के बराबर है, और जो G की value है, G 10 meter per second square है, तो हमें इसकी इस्तित उर्जा को find out करना है, कि इसकी इस्तित उर्जा कितनी होगी, ठीक है, तो अब सबसे पहले हमारे पास, यहां से बस्तु को लिख लेते हैं, यहां से बस्तु की जो हाइट है, H is equal to what, इसे हमें find out करना है, दूसरा E.P. दिया हुआ है, यह पोटेंसियल इनर्जी, इसकी है 480 J, यह भी दिया हुआ है, बस्तु को जो द्रब्यमान है, M है, M है 12 KZ, और गुत्ती परण जो G है, G की value दिया हुआ, 10 meter per second is equal, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके फार्मूले का प्रियोग करेंगे, ठीक है, तो फार्मूला जो है, यहां से E.P. E.P. is equal to, यह पोटेंसियल इनर्जी is equal to MGH, हमारा जो पोटेंसियल इनर्जी होता है, वो MGH के बराबर होता, तो E.P. is equal to, 480 J, यहां मास, इसका मा दिया है, 12, G की बेलू दिया है, 10 और into H, ठीक हैं, अब यहां से H की बेलू हमें, find out करना है, तो हम 0 से क्या करते है, 0 को cancel कर देते हैं, ठीक हैं, और 12, ठीक हैं, 12 फोर्जा, 12 फोर्जा 48, ठीक हैं, अब यहां से यादा हैगा, 4 is equal to H, या H is equal to 4 meter, मत्तब वो जो बस्तु है, वो प्रिथवीर से 4 meter की उचाई पर है, अगर कोई बस्त, 12 kg की बस्त, प्रिथवीर से 4 meter की उचाई पर होगी, और अगर गृत्ती तोर्ण जी का मान 10 meter per second square होगा, तो उसकी जो इसी उर्जा होगी, वो 480 Joule के बराबर हो जाएगी, ठीक हैं, तो इस तरह से आप क्या ये सारे numericals, इस तरह के जो numericals हैं, आपको exercise में भी दिये हुए, अगर इस formula का प्रयोग करेंगे, तो definitely आपको सारे numerical खुब अच्छे तरह से समझ में भी आएंगे, और उसका solution भी होगा, ठीक हैं, तो अब next, जो हमारा है, next topic, next topic को हम next video में update करते हैं, तब तक के लिए आप स